प्रसिक्षन देने से भारत में सभी पेपर मिले निर्यात इस तरिये कागस बना सकेंगी युवाओं के कागस उध्योगों में रूजगार के अफसर प्रदान करेंगी यह शिश्किल सर सेंट्रल पल्प एंड पेपर रिसर्च इंसिट्यूट के सभागिता से विश्विस्तरिये दो नए कोस पल्प एंड पेपर ऑपरेशन्स और फाइबर मोल्डेट प्रड़क्ट ऑपरेशन्स का शुभारम किया जा रहा है समधाता आजम की रिपोर्ट एक इनिशेटिव लिया था यह यह को टेक ओवर करने का उसके बाद से हम लोगों ने देखा कि हमारे पास जो स्रेंथ है तकरीबन 1100 लोगों की रोज़की रहती है तो अपनी स्किल एन्हेंस्मेंट के लिए हमने कुछ शॉट तरम कोर्स शुरू किये हैं आइटियाई में और कुछ लॉंग तरम कोर्स इसके बाद फिर हम तैयार करेंगे कि सरफ हमें ही ना सर्फ करें हो बाहर और इंडस्ट्रीज को भी दे पाए को इसलिए एक इनिशेटीज स्टाट किया है जिसके साथ हम सब्सक्राइब करेंगे और बीस बच्चों के बैस से हम शुरूआप करेंगे इस साथ किस तरीके कि सार्व ट्रेनिंग होगी और जिसमें पढ़ाया भी जाएगा और फिल्ट्रेणि जो प्लांट में होती है वह कि इसमें इनिशिली हां लगेगा लेकिन वह लोग वर्क आउट कर रहे है कि कैसे हम बेनेफिट बच्चों को दे सकते हैं प्रदान कर सकते हैं ताकि उनको एक कोर्स करने के वाद जॉब गरेंटी भी हो होगा है कि YES PECA Limited जो पूल में YES PECA Limited के नाम से जानी जाती थी हम पिछले 40 साल से कागज बना रहे है तो हमारे दिमाग में ये ख्याल आया है कि जो कागज को दियो गए वहाँ पर लोगों की शॉटेज हमेशा रहती है ट्रेंड मैंपावर की शॉटेज रहती है तो क्यों वहाँ पर लोगों को ट्रेंड करके उनको रोजगार के आऊसर भी दिये जाए प्लस उनके लिए पेपर इंडस्ट्री में जितने की लोग है उनके लिए स्किल पावर भी क्रियेट की है तो भालत का पहला कोर्स जो पेपर टेकनोलोगी पर ऑपेटर्स को सिखाने के लिए चालू हो रहा है तो हमारे हां चालू हो रहा है और जो मोल्डेट पाइबर का जो विश्व का पहला पोर्स है वो भी हम अपने हां सेंटल पल्पन पेपर रिसर्च इंस्टियूर की सहिवागिता से चालू कर रहा है है इसमें 40 लाभार्ती टोटल के वो लाप राप कर है और 20 मोड़े पाइबर में